नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि इंडिया की beyond visual range air to air missile Astra, जो कि एम के वन वर्जन है, इसका प्रोडक्शन शुरू हो चुका है। लेकिन दोस्तों एम के टू के ऊपर अगर बात की जाए तो ये इसी साल, और एम के थ्री की अगर बात की जाए तो ये उससे अगले साल टेस्ट होगी। आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों डीआरडीओ के चीफ डॉक्टर जी सतीश रेड्डी ने एरो इंडिया 2021 के दौरान एक इंटरव्यू देते हुए कहा था कि इंडिया की अस्त्रा मार्क टू, जो कि नेक्स्ट जनरेशन की long range beyond visual range air to air missile होगी, इसका टेस्ट इसी साल शुरू हो जाएगा और ये प्रोडक्शन के लिए 2023 में तैयार होगी। और जहां तक अस्त्रा एम के टू मिसाइल की क्षमता की बात है या फिर इसकी टेक्नोलॉजी की बात है, तो इसके अंदर ड्यूल पल्स मोटर सिस्टम जो होगा वो एम आर सेम यानी कि medium range surface to air missile से आएगा और इसका सीकर अस्त्रा एम के वन मिसाइल से आएगा और इसकी रेंज 160 प्लस किलोमीटर होगी हेड ऑन चेज के अंदर, और साथ ही इसकी रेंज टेल चेज के अंदर 40 किलोमीटर होगी। और दोस्तों जहां तक अस्त्रा एम के थ्री की बात है तो ये very long range beyond visual range air to air missile category के अंदर आती है। इसके डेवलपमेंटल ट्रायल 2022 के अंदर शुरू होंगे और इसे रशिया के साथ में मिलकर को डेवलप किया गया है। और दोस्तों अस्त्रा एम के थ्री एक्चुअल में solid fuelled air breathing ramjet engine based missile है और इसे दोस्तों ग्राउंड बेस्ड लॉन्चर से दो बार टेस्ट किया जा चुका है पिछले साल में, और साथ ही दोस्तों इसने स्मोकलेस बूस्टर और साथ ही रैमजेट इंजन का भी प्रदर्शन किया था। और अस्त्रा एम के थ्री मिसाइल के अंदर पावर ऑन मोड के अंदर 70 से 340 किलोमीटर तक इसकी रेंज होगी। और दोस्तों इंडियन एयरफोर्स ने ऑलरेडी पांच सुखोई थर्टी एम के आई का चुनाव कर लिया है। इन्हें अपग्रेडेड किया जाएगा लेटेस्ट सॉफ्टवेयर से और साथ ही इनके अंदर थोड़ी बहुत मॉडिफिकेशन भी की जाएगी ताकि इसके ऊपर अस्त्रा एम के टू का डेवलपमेंट टेस्ट किया जा सके। और अस्त्रा एम के टू का जो भी ट्रायल हो रहा है ये फास्ट ट्रैक मोड के अंदर हो रहा है और कोशिश ये है कि जल्द से जल्द इसके सारे टेस्ट पूरे हों और इसका प्रोडक्शन भी हाथों हाथ शुरू हो जाए। और इसका प्री प्रोडक्शन भी किया गया है जो कि टेस्ट के लिए किया जाता है और इसकी दर्जन एक ऐसी मिसाइल्स ऑलरेडी प्रोड्यूस की जा चुकी हैं। तो ऐसे में दोस्तों अस्त्रा एम के टू पर काम तेजी से चल रहा है और एम के थ्री के बारे में भी रिपोर्ट आ गई है कि इसका भी अगले साल ट्रायल शुरू हो जाएंगे। तो ये बहुत ही बड़ी बात है इंडिया के लिए। और जहां तक अस्त्रा एम के वन की बात है तो इसे दोस्तों सुखोई थर्टी के साथ में तो टेस्ट कर लिया गया है, प्रोडक्शन शुरू हो गया है और इसी साल दोस्तों इसे तेजस एम के वन के ऊपर जो एफ ओ सी लेवल के हैं उसके ऊपर भी इंटीग्रेट किया जाएगा और साथ ही मिग ट्वेंटी नाइन यूपीजी की फ्लीट के साथ भी इसे इंटीग्रेट करने का विचार है। और अभी तक 200 अस्त्रा एम के वन का ऑर्डर दिया जा चुका है इंडियन एयरफोर्स के द्वारा। तो दोस्तों आप समझ सकते हैं कि अब बियॉन्ड विजुअल रेंज मिसाइल जो हम रशिया से खरीदते थे वो हमारे पास आ चुकी है और इसके आगे के वर्जन भी जल्द ही आ जाएंगे। धन्यवाद, जय हिंद।